नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Clostridium जीनस में डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्पीसीज के बारे में, जिसका इंपॉर्टेंस हमें मेडिसिन में, पीडियाट्रिक्स में, कम्युनिटी मेडिसिन में और माइक्रोबायोलॉजी में पढ़ने को मिलेगा। यहाँ पर हम देखते हैं अलग-अलग लेवल पर, जहां पर हम Clostridium PERFRINGENS की बात करेंगे जो सर्जरी से रिलेटेड GAS GANGRENE के मामले को डिस्कस करते हुए मिलेगा। इसके बाद हम Clostridium टिटेनाई की बात करेंगे जो कम्युनिटी मेडिसिन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि कम्युनिटी मेडिसिन में हम टिटेनस टॉक्सॉइड कब देना है, कैसे देना है, कितने ड्यूरेशन पर देना है, कौन-कौन से उसमें खास बातें होती हैं, उसको लेकर के काफी सारे डिस्कशन होते हैं। तो टिटेनस और Clostridium टिटेनाई को जब हम डिस्कस करेंगे तो वहां पर कम्युनिटी मेडिसिन से रिलेटेड सारे पॉइंट्स को क्लियर करेंगे। इसके बाद हम Clostridium बॉटुलिनम की बात करेंगे, देखेंगे ये किस तरीके से फूड पॉइजनिंग बाकी सारे फूड पॉइजनिंग से अलग हो जाती है, कैसे यहाँ पर डायरिया की बजाय कॉन्स्टिपेशन की कंडीशंस देखने को मिलती है, उन सारी चीजों पर बात करेंगे। इसके अलावा हम Clostridium डिफिसिल के बारे में बात करेंगे। तो कई सारे मेडिकली इंपॉर्टेंट बैक्टीरिया के बारे में यहाँ पर बात करना है। आज हमें डिस्कस करना है क्लास्ट्रीडिया के बारे में। जैसा कि इस इमेज से ही हम देख सकते हैं, इन सभी के पास स्पोर का फॉर्मेशन होते हुए देखने को मिल रहा है। ये सभी के सभी anaerobic bacteria हैं और हम जानते हैं anaerobic bacteria के मामलों में हमारे पास एंटीबायोटिक्स का कौन सा ऑप्शन होता है। एंटीबायोटिक्स का जो ऑप्शन है वो है क्लिंडामाइसिन या मेट्रोनिडाजोल। तो उसको भी हमें याद रखना है, क्योंकि सर्जरी में जब हमसे पूछा जाता है तो कई बार हमसे इस बारे में वाइवा में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, anaerobic bacteria को किल करने के लिए कौन से एंटीबायोटिक्स देने चाहिए, तो वहां पर मेट्रोनिडाजोल और क्लिंडामाइसिन का नाम हमें बताना होता है। तो यहां पर ये चीज देखने को मिलेगा जब हम डिस्कस करते हैं Clostridium के मामले में, जो कि ऑब्लिगेट एनएरोब की कंडीशंस होती है, तो उसमें किस तरीके से इसके इन्फेक्शन को कंट्रोल करने के लिए हमें इन ड्रग्स का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर कई सारी चीजें हैं जो हमारे नॉलेज को बेहतर करती हैं। anaerobic बैसिलाई में Clostridium, ये सभी के सभी ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई हैं, एनएरोबिक हैं, इसलिए इसके इन्फेक्शन को कवर करने के लिए मैंने आपको बताया मेट्रोनिडाजोल या क्लिंडामाइसिन, इसके अलावा पेनिसिलिन भी दिया जाता है। ग्राम पॉजिटिव है पेनिसिलिन या फिर बीटा लैक्टम के मामले को हम सोच सकते हैं। anaerobic है इसलिए मेट्रोनिडाजोल का इंपॉर्टेंस या क्लिंडामाइसिन का इंपॉर्टेंस हमें पता होना चाहिए। और देखें ये स्पोर फार्मिंग बैसिलाई हैं जिसको मैंने इमेज में दिखाया था, ये सभी के सभी मोटाइल होते हैं पेरीट्राइकस फ्लैजिला के द्वारा। अगर Clostridium PERFRINGENS को छोड़ दिया जाए, जो GAS GANGRENE कॉज करने वाली बैक्टीरिया है, अगर इसको छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी में पेरीट्राइकस फ्लैजिला पाई जाती है। ये Clostridium PERFRINGENS कई मामलों में अपने इस जीनस के दूसरे मेंबर से अलग होता है। और कौन-कौन से मामले होते हैं, ये सभी के सभी स्पोर फॉर्म करते हैं, मोटाइल होते हैं, जबकि Clostridium PERFRINGENS के बारे में देखेंगे ये नॉन मोटाइल होता है, स्पोर भी फॉर्म नहीं करता और स्ट्रिक्ट एनएरोबिक जो कंडीशन होती है उसको भी ये फॉलो नहीं करता है। तो ये GAS GANGRENE कॉज करने वाला Clostridium PERFRINGENS कौन-कौन से पॉइंट्स नहीं शो कर सकता है, तो ये माइक्रो एरोफिलिक होता है, स्ट्रिक्ट एनएरोबिक कंडीशन नहीं शो करता है, ये बात है। बाकी सारे स्पोर फॉर्मिंग होते हैं, ये स्पोर फॉर्म नहीं करता है। बाकी सारे मोटाइल होते हैं, ये मोटिलिटी नहीं शो करता है। ये सारी चीजें से इस ग्रुप से थोड़ा सा स्पेसिफिक और अलग बना देती है। तो देखिए यहाँ पर Clostridium PERFRINGENS के बारे में, और इसी के साथ ही साथ Clostridium टिटनाई का टाइप 6 भी Clostridium के दूसरे मेंबर से अपने आप को अलग कैरेक्टरिस्टिक्स शो करता है। जब कभी भी इसकी प्रेजेंस को देखना हो तो ग्राम स्टेनिंग करके हम देख लेते हैं, ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई है। दूसरा ये है इसके टॉक्सिन्स को चेक करने के लिए नेजलर रिएक्शन होता है। नेजलर रिएक्शन क्या है वो आगे हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। नेजलर रिएक्शन, क्योंकि इस Clostridium जीनस के जितने भी मेंबर हैं वो सभी के सभी अपने टॉक्सिन्स की वजह से हमारे लिए पैथोजेनिक इफेक्ट्स शो करते हैं, तो इसी वजह से इनके टॉक्सिन्स का इंपॉर्टेंस होता है और उनके टॉक्सिन्स को देखने के लिए, उसको डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए नेजलर रिएक्शन का इंपॉर्टेंस होता है। क्या है नेजलर रिएक्शन, इसके बारे में आगे हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो ग्राम स्टेनिंग के द्वारा या फिर नेजलर रिएक्शन, ये क्या है, टॉक्सिन्स को डिमॉन्स्ट्रेट करके इसकी प्रेजेंस के बारे में अनुमान लगाया जाता है। इसमें मेडिकली इंपॉर्टेंट कौन कौन से हैं? GAS GANGRENE कॉज करने वाला Clostridium PERFRINGENS, टिटेनस को कॉज करने वाला Clostridium टिटेनाई जो psm के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, Clostridium बॉटुलिनम ये मेडिसिन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सर्जरी के पॉइंट ऑफ व्यू से Clostridium PERFRINGENS को देखें और Clostridium डिफिसाइल, इसके बारे में भी हम देखते हैं कि हॉस्पिटल में जो पेशेंट्स होते हैं उनमें एंटीबायोटिक की थेरेपी देने के बाद स्यूडोमेम्ब्रेनस कोलाइटिस की जो कंडीशन होती है वो Clostridium डिफिसाइल के इन्फेक्शन की वजह से होती है। क्या है स्यूडोमेम्ब्रेनस कोलाइटिस का मामला, उसको इसी टॉपिक में जब हम आगे आपके साथ डिस्कस करेंगे तो बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे Clostridium PERFRINGENS के बारे में। ये नॉन मोटाइल होता है, बाकी सारे मोटाइल होते हैं। ये नॉन स्पोर फॉर्मिंग होता है, बाकी सारे स्पोर फॉर्मिंग होते हैं। यह एरो टॉलरेंट होता है, बाकी सारे स्ट्रिक्टली एनएरोबिक कंडीशन शो करते हैं। तो चलते हैं, बात करते हैं GAS GANGRENE को कॉज कराने वाले Clostridium PERFRINGENS से अपनी बात को शुरू करते हैं। ये क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स शो करता है उसको हम माइक्रोबायोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे और सर्जरी के पॉइंट ऑफ व्यू से GAS GANGRENE यहां पर आप देख सकते हैं कौन कॉज कर रहा है, Clostridium PERFRINGENS कॉज कर रहा है। इसके क्या-क्या इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसको एक बार रिकॉल करने की कोशिश करें तो ये ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई है जो कि टिश्यू की नेक्रोसिस कराती है। इसके अलावा फूड पॉइजनिंग के मामलों में भी इसको देखा जाता है। यह non spore forming non motile capsulated bacteria है। जब हम इसकी प्रेजेंस को देखने की कोशिश करते हैं तो इसके साथ जुड़ी हुई कई सारी चीजें हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं। इसके अल्फा टॉक्सिन्स का डिमॉन्स्ट्रेशन ये नेजलर टेस्ट के द्वारा या नेजलर रिएक्शन के द्वारा हम देखने की कोशिश करते हैं। ये कैसे किया जाता है उसके बारे में अभी हम आपके साथ थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हमें रिवर्स कैम्प टेस्ट के बारे में भी पढ़ने को मिलेगा। Clostridium PERFRINGENS के इस टॉपिक में हमें रिवर्स कैम्प टेस्ट क्या होता है उसके बारे में देखने को मिलेगा। इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, अ, टॉक्सिन्स है जिसके द्वारा यह GAS GANGRENE कॉज करता है, फूड पॉइजनिंग कॉज करता है, उसके बारे में भी बात होगी। अल्फा टॉक्सिन्स के बारे में बात होगी। इसका एक और भी स्पेसिफिक प्रॉपर्टी है, ये लिटमस मिल्क को ब्लू से रेड में कन्वर्ट कर देता है। यहाँ पर देखें, ये भी इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है। इसके अलावा यहाँ पर target haemolysis, double zone of haemolysis की भी बात पढ़ने को मिलेगी। तो Clostridium PERFRINGENS से रिलेटेड कई सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर लिखे हुए, मुझे पता है आपको कुछ भी समझ में नहीं आया है, लेकिन हम इसको वन बाय वन अब लॉजिक के साथ समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके से सर्जरी में जो GAS GANGRENE का मामला है या फिर फूड पॉइजनिंग से रिलेटेड इसकी जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको एक बार हम वन बाय वन करके समझने की कोशिश करेंगे। Clostridium PERFRINGENS ये एक ऐसा स्पीशीज है जो इन्वेसिव इन्फेक्शन कॉज करता है। वैसे तो ये कमेंसल है, हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में पाया जाता है, लेकिन इससे इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। कब? आप सोचें, इन्वेसिव इन्फेक्शन कॉज करता है और हमारे इंटेस्टाइन के नॉर्मल फ्लोरा में पाए जाने की इसकी संभावनाएं भी होती हैं, फिर भी ये हमारे इंटेस्टाइन के नॉर्मल फ्लोरा में होने के बावजूद हमें इन्फेक्शन नहीं कॉज करता है। कैसे? ऐसा कैसे पॉसिबल है? ऐसा इस वजह से पॉसिबल है क्योंकि ये उस एनवायरनमेंट में रहने के लिए एडॉप्टेड होता है। अगर कभी कोई ट्रॉमा हो जाए, कोई वुंड हो जाए, तो इसकी एंट्री हमारे बॉडी में हो सकती है। जैसे किसी प्रेग्नेंट लेडी में एबॉर्शन हो जाए तो उसके बाद क्या होगा, वहां पर जो भी वुंड डेवलप होता है, जो भी वहां पर घाव होगा एबॉर्शन के बाद, वहां पर एक साइट मिल जाता है जहां से ये अंदर की ओर एंटर कर सकता है। इसी तरीके से कोई लोकल वुंड या ट्रॉमा की कंडीशन होती है, वहां से ये हमारे बॉडी में एंटर कर सकता है और ये वहां पर नेक्रोसिस कॉज करता है। नेक्रोसिस इस तरीके का जो मायोनेक्रोटिक प्रॉपर्टीज इसके साथ देखी जाती है वो इसके टॉक्सिन्स की वजह से होती है और इसके टॉक्सिन्स नेक्रोसिस कराते हैं, जिसके कारण गैस प्रोड्यूस होता है, फाउल स्मेलिंग गैस होता है जो कि GAS GANGRENE के साथ प्रेजेंट करता है। तो हम देखेंगे ओवरऑल जब हमारे पास कोई foul smelling necrosed part, gangrenous part का सैंपल आया हुआ हो तो उसमें इसकी प्रेजेंस देखने को मिल सकती है। ये ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई के रूप में उस सैंपल में देखने को मिल सकता है। ये स्पोर फॉर्म नहीं करता है, मोटाइल नहीं होगा, लेकिन इसकी प्रेजेंस कैप्सुलेटेड होती है, कैप्सूल इसके चारों ओर पाया जाता है और इसमें हम देखते हैं ये ऐसा ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई है जो लैक्टोज को फर्मेंट कर सकता है। तो कई बार आपसे क्वेश्चन के ऑप्शन के रूप में ये लैक्टोज फर्मेंटेशन की इसके कैरेक्टरिस्टिक्स को एक ऑप्शन के रूप में दिया जाता है, ध्यान रहना चाहिए। लैक्टोज फर्मेंटिंग ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है इसका। तो हमने आपसे क्या कहा, कोई ऐसा साइट जहां पर गैंग्रीन है वहां से सैंपल को निकाल करके लाया गया, उस सैंपल की टेस्टिंग की गई तो क्या पता चला ग्राम स्टेनिंग के बाद वो ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई है, कोई वहां पर फ्लैजिला नहीं होगा, नॉन मोटाइल होगा, कैप्सुलेटेड होगा, ये सारी चीजें होती हैं। और बायोकेमिकल टेस्ट के दौरान वो लैक्टोज को फर्मेंट करेगा, ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई होगा। वो कौन है? वो है Clostridium PERFRINGENS. और सारी कैरेक्टरिस्टिक्स देखें ये किस तरीके से GAS GANGRENE कॉज कराता है। तो जो भी इसकी पैथोजेनेसिस है वो इसके टॉक्सिन्स की वजह से होती है। ओवरऑल मैंने अभी आपको बताया था इसके पास अल्फा टॉक्सिन्स का नाम हमने आपके साथ दिया था। तो इसके पास जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉक्सिन है वो अल्फा टॉक्सिन है, लेकिन टोटल अगर टॉक्सिन्स की बात करें तो इसके पास फोर मेजर टॉक्सिन्स हैं और एट माइनर टॉक्सिन्स हैं। Clostridium के जितने भी स्पीशीज हैं वो सभी के सभी टॉक्सिन्स की मदद से ही अपने हार्मफुल इफेक्ट्स दर्शाते हैं। यहां पर जो इसका मेजर टॉक्सिन्स है उसमें अल्फा सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बीटा टॉक्सिन्स भी इसमें पाया जाता है, एप्सिलॉन टॉक्सिन्स भी इसमें होता है और आयोटा आई ओ टी ए टॉक्सिन्स भी इसके पास देखा गया है। तो हम कितने टॉक्सिन्स देखते हैं? Alpha, beta, epsilon and iota. ये ध्यान रहे जो इसका अल्फा टॉक्सिन्स है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पैथोजेनेसिटी जो इसकी होती है उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस इसी का होता है। इसकी नेक्रोसिस, डर्मोनेक्रोटिक प्रॉपर्टी होती है, आप समझ सकते हैं ये नेक्रोसिस करा सकता है और इसी वजह से गैंग्रीन जैसे मामले देखने को मिलते हैं। ये काफी लीदल होता है, सेल्स की डेथ करा सकता है या हिमोलिसिस भी करा सकता है। जब ये हिमोलिसिस कराता है तो बहुत एक्सटेंसिव हिमोलिसिस कराता है। इसी वजह से यहां पर हम एक स्पेशल प्रॉपर्टी देखते हैं, क्या? Target haemolysis. उस टारगेट हिमोलिसिस को दर्शाने में अल्फा टॉक्सिन्स का बड़ा रोल होता है। कहीं पर भी जो इसके टॉक्सिक इफेक्ट्स हैं वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ध्यान रहे जिस तरीके से हमने स्टेफाइलोकोकस ऑरियस से अपनी बात शुरू की थी और बताया था, जहां कहीं भी बैक्टीरिया के बारे में हम स्टडी करते हैं तो बैक्टीरिया या तो खुद पहुंच करके अपने टॉक्सिन्स, अपनी, अ, बैक्टीरिया खुद पहुंच करके अपने हार्मफुल इफेक्ट दिखाए। कई बार ऐसा होता है बैक्टीरिया कहीं और होता है, अपने टॉक्सिन्स को ब्लड में रिलीज करता रहता है, जो कि हम अधिकतर मामलों में देखते आए हुए हैं। यहां पर भी बैक्टीरिया एग्जैक्ट लोकेशन पर नहीं होती है, ये कहीं और होती है, अपने टॉक्सिन्स को ब्लड में रिलीज करके दूर भेजती है। जहां भेजेगी साइट ऑफ इसके एक्शन पर हम देख पाएंगे वहां पर नेक्रोसिस होती है, ब्लड की लाइसिस हो सकती है, टिश्यू का डैमेज हो सकता है और उसके बाद गैंग्रीन जैसी कंडीशंस डेवलप हो सकती है। उसके लिए अल्फा टॉक्सिन्स, अल्फा टॉक्सिन्स इतना महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है, ये इतने सारे काम कैसे करा पाता है, तो वह भी एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। आप देखेंगे इसकी लेसिथिनेज या फास्फोलाइपेज जैसी एक्टिविटीज होती है अल्फा टॉक्सिन्स की। ये सारी जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो लेसिथिनेज एक्टिविटीज की वजह से होती है और यही लेसिथिनेज प्यूट्रिफैक्शन कराता है, डैमेज करने के बाद वहां पर गैस का प्रोडक्शन कराता है। इतना ही नहीं, यहां पर जो हिमोलाइसिस होती है उसके लिए भी इसका इंपॉर्टेंस होता है। ओवरऑल हमने देखा यहां पर फोर मेजर टॉक्सिन्स। अब थोड़े माइनर टॉक्सिन्स के लेवल पर भी डिस्कस कर लेते हैं। इसमें माइनर टॉक्सिन्स कई सारे हैं, एट हैं, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण हमारे लिए होता है थीटा टॉक्सिन। थीटा टॉक्सिन क्यों? क्योंकि थीटा टॉक्सिन अल्फा टॉक्सिन्स के साथ मिलकर के टारगेट हिमोलिसिस में मदद करता है। जब हम इसके प्रेजेंस को ब्लड के कल्चर पर दर्शाने की कोशिश करते हैं तो थीटा टॉक्सिन सेंट्रल लेवल पर नैरो हिमोलिसिस करा पाता है। माइनर टॉक्सिन होने की वजह से वो ज्यादा हिमोलिसिस नहीं करा पाता है, जबकि वहां पर जो अल्फा टॉक्सिन्स होते हैं वो बड़े लेवल पर हिमोलिसिस करा पाते हैं। तो इसलिए एक टारगेट जैसा इमेज बन जाता है जिसे हम टारगेट हिमोलिसिस के रूप में जानते हैं। तो अब तक जो हिमोलिसिस का पैटर्न था स्टेफाइलोकोकस में वो बीटा हिमोलिसिस था। स्ट्रेप्टोकोकस में हमने हिमोलिसिस के आधार पर अल्फा, बीटा और गामा में डिवाइड किया था। अभी तक यूनिफॉर्म पैटर्न ऑफ हिमोलिसिस देखा था। यहां पर डुअल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ हिमोलिसिस देखने को मिल रहा है। क्यों? दो अलग-अलग टॉक्सिन्स अलग-अलग लेवल पर हिमोलिसिस कराते हैं। एक नैरो छोटा सा कराता है जो थीटा टॉक्सिन होता है, माइनर टॉक्सिन्स में थीटा टॉक्सिन और भी होते हैं, आठ तरीके के टॉक्सिन्स हैं। Eight types of minor toxins में से जो थीटा टॉक्सिन होता है सिर्फ और सिर्फ वही छोटे लेवल पर एक नैरो हिमोलिसिस कराता है और उसके चारों ओर कॉलोनी में आपको वाइड हिमोलिसिस देखने को मिलती है जो अल्फा टॉक्सिन्स कराता है। अल्फा टॉक्सिन्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाइड टॉक्सिन्स कराया, बीच में छोटा सा टॉक्सिन हुआ तो एक टारगेट जैसा हमें हिमोलिसिस का पैटर्न देखने को मिलता है। देखें आप इस इमेज में हम दो लेवल पर टॉक्सिन्स के प्रोडक्शन को अप्रिशिएट कर सकते हैं। यहाँ पर एक जो नैरो जोन है और उसके बाद वाइड जोन ऑफ हेमोलिसिस हमें देखने को मिल रहा है। तो एक हो रहा है थीटा टॉक्सिन्स की वजह से और दूसरा है अल्फा टॉक्सिन्स की वजह से। दो अलग अलग लेवल पर हमें हेमोलिसिस देखने को मिल रहा है। जो अल्फा टॉक्सिन्स की वजह से है वो वाइड होगा, जो सेंट्रल लेवल पर होता है वो थीटा टॉक्सिन्स की वजह से होता है। अल्फा टॉक्सिन्स मेजर टॉक्सिन्स होते हैं, लीदल टॉक्सिन्स होते हैं, जबकि थीटा टॉक्सिन उन एट टॉक्सिन्स में से केवल एक टॉक्सिन होता है। इसकी और भी प्रॉपर्टीज हैं, जैसा कि हमने कहा कहीं गैंग्रीन का या पिट्रिफेक्शन का कोई सैंपल हमने मिला है तो उसको हम केमिकली डिमॉन्स्ट्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ब्लड अगार प्लेट पर जब हम इसकी कॉलोनी ग्रो कराते हैं तो इस तरीके की हेमोलिसिस का पहली बार दो अलग-अलग तरीके का टारगेट जैसा हमें नजर आता हुआ हेमोलिसिस का पैटर्न देखने को मिला है। इसके अलावा इसको हम ग्रो कराते हैं तो आरसीएम मीडिया पर इसको ग्रो कराया जा सकता है। लिटमस मिल्क में आप देखेंगे ये फर्मेंटेशन के बाद ब्लू कलर जो होगा वो रेड में कन्वर्ट हो जाता है। ये भी इसकी एक कैरेक्टरिस्टिक पॉइंट होती है। जब कभी भी हमारे दिमाग में CLOSTRIDIUM PERFRINGENS का नाम आना आए तो हमें GAS GANGRENE को अपने दिमाग में याद रख, और वो GAS GANGRENE जो होता है वो किसकी वजह से होता है? अल्फा टॉक्सिन्स की वजह से होता है। ओवरऑल अगर कोई पूछे कितने टॉक्सिन्स इसके पास हैं तो फोर, फोर मेजर टॉक्सिन्स हैं, एट माइनर टॉक्सिन्स हैं। इसमें से जो मेजर फोर टॉक्सिन्स है इसमें अल्फा टॉक्सिन सबसे इंपॉर्टेंट। कई बार इसलिए बोल रहा हूं ताकि आप भूले ना, तो यहां पर उसी चीज को रिकॉल कर लेते हैं। ये टॉक्सिन मीडिएटेड यहां पर पैथोजेनेसिस है। लीदल टॉक्सिन्स फोर मेजर टॉक्सिन्स हैं, जबकि एट माइनर टॉक्सिन्स हैं। इसमें थीटा टॉक्सिन्स जो टारगेट हेमोलिसिस में पार्टिसिपेट कर रहा था। लीदल टॉक्सिन्स में हमने आपसे डिस्कस किया अल्फा टॉक्सिन्स जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ये नेक्रोसिस के लिए, लीदल एक्शन के लिए या हेमोलिसिस के लिए। हेमोलिसिस मतलब टारगेट हेमोलिसिस में इसका रोल होता है। बीटा, एप्सिलॉन और एटा के मामलों में देखते हैं तो ये नेक्रोसिस और लीदल एक्शन में पार्टिसिपेट करने वाले टॉक्सिन्स हैं। आप देखें अल्फा टॉक्सिन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है क्योंकि इसकी लेसिथिनेज या फास्फोलाइपेज सी एक्टिविटी होती है और इसी वजह से ये जो लेसिथिनेज प्रॉपर्टी इसके पास इस टॉक्सिन्स की होती है, आप समझ सकते हैं ना, ये प्यूट्रिफैक्शन करा सकता है, मसल्स को डैमेज करा सकता है। सवाल एम्स में पूछा गया है दो अलग अलग लेवल पर, most common toxin produced by Clostridium perfringens, alpha toxins, या फिर एक बार और इसी बात को घुमा करके दिया गया, कौन से एक्टिविटीज शो करता है जो मोस्ट कॉमन टॉक्सिन्स होता है वो लेसिथिनेज प्रॉपर्टी की वजह से, लेसिथिनेज आप समझ सकते हैं ना, इसकी वजह से प्यूट्रिफैक्शन होता है लेसिथिनेज एक्टिविटी की वजह से, और मसल्स डैमेज हो जाती हैं। यही बात हमसे एम्स में, नीट में कई बार पूछा गया है। और अल्फा टॉक्सिन्स की एक्टिविटीज को ही डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए नेजलर रिएक्शन का हम सहारा लेते हैं। और इसके टॉक्सिन्स किस लेवल तक प्रोड्यूस हो रही है, कितना ये खतरनाक है, उसके आधार पर इसको फाइव स्ट्रेन में डिवाइड किया गया है, ए, बी, सी, डी और ई में। जैसे मैंने आपसे कहा अल्फा टॉक्सिन बहुत महत्वपूर्ण है, तो इसके पास टोटल जो टॉक्सिन्स के प्रोड्यूस करने के पैटर्न है उसमें कुछ लीदल है, कुछ माइनर है। तो जो मेजर या लीदल जो टॉक्सिन्स है और माइनर टॉक्सिन्स हैं उनके प्रोडक्शन के पैटर्न के आधार पर इनके कितने स्ट्रेन देखे गए हैं, ए, बी, सी, डी और ई, फाइव टाइप्स के। अभी आपने कोरोना के मामले में भी सुना था ना, हमें इस वायरस के नए स्ट्रेन के बारे में पता चला है। तो जब कभी भी हमें स्ट्रेन का पता चलता है तो हम जानने की कोशिश करते हैं इस स्ट्रेन में खास बात क्या है, कोई स्ट्रेन कितना वायरुलेंट या कितना ज्यादा डैमेजिंग प्रॉपर्टी रखता है, उसको जानने की कोशिश की जाती है। अभी थोड़े दिनों पहले ब्रिटेन में कोरोना का नया स्ट्रेन मिला था ना, वैसे ही यहां पर भी जब डिटेल स्टडी की गई तो पता चला Clostridium PERFRINGENS के कई सारे स्ट्रेन हैं। टॉक्सिन्स के रिलीज करने की टेंडेंसी के पैटर्न के आधार पर हमने A B C D E किया। ए जो टाइप ए स्ट्रेन है Clostridium PERFRINGENS का वो बहुत महत्वपूर्ण है, नीट में इस पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप देखें टाइप ए स्ट्रेन जो होता है वो सबसे ज्यादा होता है Clostridium PERFRINGENS का, और इसका इंपॉर्टेंस ये है ये फूड पॉइजनिंग से रिलेटेड होता है। इसी बात को आधार बनाते हुए नीट में क्वेश्चन पूछा गया। अब चलते हैं तेजी से क्वेश्चन लगाने की कोशिश करते हैं। The following statement are true regarding Clostridium perfringens except commonest cause of gas gangrene. बिल्कुल ठीक बात है, GAS GANGRENE Clostridium PERFRINGENS के द्वारा होता है। It is normally present in human faeces, बिल्कुल ठीक बात है, ये वहां पर पाया जाता है। ये हमारे बॉडी में एंटर कैसे करता है? कोई लोकल ट्रॉमा हो जाए, कोई वुंड हो जाए, या फिर प्रेग्नेंट वुमेन में एबॉर्शन की कंडीशन हो, तो आप समझ सकते हैं वहां जो टिश्यू डैमेज होती है वहां से एंटर कर जाता है। तो आप देखें ये नॉर्मली ह्यूमन इंटेस्टाइन में पाया जाने वाला एक फ्लोरा है, लार्ज इंटेस्टाइन में पाया जाता है। Principal toxins of Clostridium perfringens is alpha toxins, बिल्कुल ठीक बात है, यानी ए बी सी तीनों स्टेटमेंट सही। चौथा देख लेते हैं, gas gangrene producing strain of Clostridium perfringens produces heat resistant spores. नहीं, ये एक फैक्ट है जिसको हमें याद रखना है, इसी वजह से हमने इस क्वेश्चन को आपके सामने रखने का प्रयास किया। आपको ध्यान रखना है जो GAS GANGRENE प्रोड्यूस करने वाले Clostridium PERFRINGENS के स्ट्रेन हैं उनके स्पोर हीट रेजिस्टेंट नहीं होते हैं, वो हीट के द्वारा इनएक्टिवेट किए जा सकते हैं। जबकि फूड पॉइजनिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल जो स्ट्रेन है, कौन सा स्ट्रेन है फूड पॉइजनिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल? अभी थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था, type A strain of Clostridium perfringens, उसके जो स्ट्रेन होते हैं वो हीट रेजिस्टेंट होते हैं। सोचिए कितना डीप जाकर के हमें पढ़ना पड़ता है। तो फूड पॉइजनिंग से संबंधित जो इसके स्ट्रेन हैं वो जब अपना स्पोर बनाते हैं तो वो हीट रेजिस्टेंट होता है। टाइप ए Clostridium PERFRINGENS का नाम याद रखिएगा, नीट में इतने डीप लेवल तक क्वेश्चन पूछा है, तो ध्यान रहे फूड पॉइजनिंग से रिलेटेड जो स्पोर हैं वो हीट रेजिस्टेंट हैं, जबकि GAS GANGRENE प्रोड्यूस करने वाले जो स्ट्रेन है Clostridium PERFRINGENS के वो हीट रेजिस्टेंट नहीं है, बल्कि वो हीट के द्वारा इनएक्टिवेट किया जा सकते हैं। इतनी बार कहने का मतलब बस यही है कि हम इसे पूरा का पूरा याद कर सकें। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन क्या है? GAS GANGRENE. ये करता क्या है? ये टिश्यू की नेक्रोसिस करता है, वहां से स्मेल के साथ, फाउल स्मेल के साथ डिस्चार्ज होगा, क्रेपिटस होगा, चूंकि गैस की प्रेजेंस है इसलिए क्रेपिटस वहां सुनने को मिलेंगे। मायोनेक्रोसिस, आप समझ सकते हैं मसल्स के नेक्रोसिस, प्यूट्रिफैक्शन वहां पर होता है। अगर हैरिसन के हिसाब से देखें तो नेक्रोसिस से संबंधित नेक्रोटाइजिंग फेशियाइटिस के मामलों के बारे में जब हम लोग स्टडी कर रहे थे तो स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेंस के बारे में देख ही रहे थे, मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफाइलोकोकस ऑरियस के बारे में हम लोगों ने स्टडी किया था। एक और मेंबर आ गया Clostridium PERFRINGENS, और इसकी खास बात यह होती है ये गैस भी प्रोड्यूस करता है। मायोनेक्रोसिस आप समझ सकते हैं मसल्स की नेक्रोसिस इस वजह से Clostridium PERFRINGENS के द्वारा होती है क्योंकि वहां पर कोई लोकल ट्रॉमा या एबॉर्शन के द्वारा ये एंटर करता, हम इस बारे में डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर देखें तो हमने GAS GANGRENE कॉज करने वाले जो स्पोर्स, जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल स्ट्रेन है Clostridium PERFRINGENS के, उनके स्पोर कैसे होते हैं? क्या हीट रेजिस्टेंट होते हैं? नहीं, वो हीट के द्वारा इनएक्टिवेट किए जा सकते हैं। जबकि अगले लेवल पर फूड पॉइजनिंग से रिलेटेड जो स्ट्रेन है वो type A strain of Clostridium perfringens है, और यह जो टॉक्सिन्स रिलीज करता है फूड पॉइजनिंग से रिलेटेड वो एंट्रोटॉक्सिन्स है। इस टॉक्सिन्स का वैसा ही एक्शन होगा जो कॉलरा टॉक्सिन्स का होगा या फिर लेबाइल टॉक्सिन्स ऑफ E coli का होगा। आप समझ सकते हैं कॉलरा टॉक्सिन्स करता क्या है, ये आप समझ सकते हैं ना, चैनल्स को ओपन करके बॉडी से फ्लूइड को लॉस कराता है। जैसे कॉलरा टॉक्सिन्स का एक्शन होता है वैसे ही यहां पर एंट्रोटॉक्सिन्स का एक्शन होता है। इसके जो type A strain of Clostridium perfringens के जो स्पोर होंगे वो हीट रेजिस्टेंट होंगे। नीट में कई बार पूछा गया, इसलिए मैंने इसको कई बार फोकस करके आपके सामने डिस्कस करने की कोशिश की है। ये कंटामिनेशन जो फूड के साथ होता है वहां पर इस, इस ये स्पोर्स पाए जाते हैं। अगर ओवरऑल इसके इन्फेक्शन का हम पैटर्न देखें तो ये मान के चलें ये लेग मैंने बना दिया, यहाँ पर फूड पॉइजनिंग से संबंधित आपको मैंने आपको बताया। इसके अलावा यूरोजेनाइटल इन्फेक्शन यहाँ पर आपको होते हुए देखने को मिला है। तो यूरोजेनाइटल इन्फेक्शन, इसके अलावा गॉल ब्लैडर, ये जहां कहीं भी ये होते हैं वहां पर ये गैस का प्रोडक्शन करा सकते हैं। तो आप देखें जो इसका इन्फेक्शन होता है वहां पर एम्फाइसेमेटस गैस प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया है, इसलिए एक्यूट एम्फाइसेमेटस गैस के साथ कोलिसिस्टाइटिस की प्रेजेंस देखने को मिलेगी। इसी तरीके से पोस्ट कोलिसिस्टेक्टोमी सेप्टिसीमिया, आपको मैंने बताया था ना, वुंड हो, सर्जरी के बाद कोई वुंड अगर होता है, ट्रॉमा होता है या जो भी इंजर्ड होता है, साइट होता है, वहां पर इसका इन्फेक्शन हो सकता है। इसलिए देखें पोस्ट कोलेसिस्टेक्टोमी सेप्टिसीमिया, ये खुद भी ब्लड के थ्रू जा करके ब्रेन तक पहुंच सकता है, ब्रेन एब्सेस करा सकता है, मेनिंजाइटिस करा, करा सकता है, ये आईज तक पहुंच करके पैन ऑप्थेल्माइटिस करा सकता है। ये लोकलाइज्ड अगर देखें तो food poisoning, urogenital infection gall bladder के लेवल पर, और यहाँ पर ये कराएगा क्या, आप समझ सकते हैं ना, GAS GANGRENE जैसे मामले भी डेवलप करा सकता है यूरोजेनाइटल इन्फेक्शन कराने के दौरान। तो हम देख सकते हैं most common organism for gas gangrene Clostridium perfringens. ये एम्स का भी पूछा गया क्वेश्चन रहा। 80% मामलों में यही है, एक बार नीट में है, similar pattern of question AIIMS में पूछा गया था। दूसरे स्पीशीज की बात करें तो Clostridium नोवाई, Clostridium सेप्टिकम और Clostridium हिस्टोलिटिकम इसमें शामिल है। जबकि Clostridium डिफिसाइल के बारे में बात करें तो वो स्यूडोमेम्ब्रेनस कोलाइटिस हम बाद में डिस्कस करेंगे। जबकि इसके बारे में देखें Clostridium टिटेनाई की तो टिटेनस कॉज कराता है। Clostridium सेप्टिकम की बात जब हम करेंगे तो आगे हम डिस्कस करेंगे, ये भी माइनर जो 20% कॉजेज हैं GAS GANGRENE के उसमें ये शामिल किया गया। अब देखें नोवाई, सेप्टिकम और हिस्टोलिटिकम। जबकि Clostridium PERFRINGENS की जब हम बात करें तो 80% जो इन्वॉल्वमेंट है GAS GANGRENE का इसी की वजह से है। यहाँ पर नीट में एक और क्वेश्चन पूछा गया है, each of the following statement concerning Clostridium perfringens is correct except. तो इसमें पहला स्टेटमेंट है Clostridium PERFRINGENS के साथ कौन सी स्टेटमेंट गलत है, सारे तो सही हैं, तो देखते हैं कौन सा सही है, फिर उसके बाद हम देखेंगे गलत कौन सा है। It causes GAS GANGRENE, बिल्कुल ठीक बात है। इट कॉजेज फूड पॉइजनिंग, बिल्कुल सही बात है। ये कौन से स्ट्रेन के द्वारा फूड पॉइजनिंग हुआ था, याद करिए type A strain of Clostridium perfringens. और टोटल कितने स्ट्रेन हैं, A B C D E, याद है ना। और इसके जो स्पोर होते हैं फूड पॉइजनिंग से रिलेटेड जो Clostridium PERFRINGENS जो कॉज करता है उसका स्पोर हीट रेजिस्टेंट होता है। इसके अलावा ये जो टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करते हैं, एंट्रोटॉक्सिन्स होता है जो फूड पॉइजनिंग से रिलेटेड होता है, ये बाहर की ओर निकाला जाता है, एक्सोटॉक्सिन्स आप उसे कह सकते हैं। और यहाँ पर एक स्टेटमेंट है जो कि ग्राम नेगेटिव ये बैसिलाई है, क्या यह लैक्टोज फॉर्म नहीं करती है? इस तरीके से इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स एक स्टेटमेंट के रूप में दी गई है जो कि बिल्कुल गलत है। मैंने पहले ही बताया था ये ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई है, anaerobic bacteria है। ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई होने के साथ ये anaerobic bacteria है जो लैक्टोज को फर्मेंट करता है, ये पहले ही बात किया था। तो डी ऑप्शन ऐसा है जो यहाँ पर गलत है। एम्स में पूछे गए क्वेश्चन को देखते हैं। Regarding Clostridium perfringens gas gangrene, false is, false is wrong statement देखना है। It is common cause of gas gangrene, बिल्कुल ठीक बात है। नेजलर रिएक्शन इसमें पॉजिटिव होता है, बिल्कुल ठीक बात है। मोस्ट कॉमन टॉक्सिन्स जो ये प्रोड्यूस करता है वो हाइल्यूरोनिडेज एक्टिविटीज शो करता है, बिल्कुल नहीं, ये गलत बात है। हमने अभी पढ़ा था most common toxin alpha toxin होता है जो लेसिथिनेज या फास्फोलाइपेज एक्टिविटीज शो करता है, याद है ना, याद रहना चाहिए। तो अब तक अगर हम माइक्रोबायोलॉजी में देखें तो हमने कोआगुलेज एक्टिविटीज शो करने वाले स्टेफाइलोकोकस ऑरियस के बारे में पढ़ा। इसी तरीके से हाइलोरोनिडेज एक्टिविटीज शो करने वाली जो प्रॉपर्टीज थी वो स्टेफ-, स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेंस की थी, उसके बारे में हमने स्टडी किया। अभी हम बात कर रहे हैं लेसिथिनेज या फास्फोलाइपेज सी एक्टिविटीज शो करने वाले Clostridium PERFRINGENS के बारे में। तो तीन अलग-अलग लेवल पर देखें, क्या क्या, कोआगुलेज, हाइल्यूरोनिडेज और अब की बार हम देख रहे हैं लेसिथे-, लेसिथिनेज या फिर फास्फोलाइपेज सी की एक्टिविटीज शो करने वाले इस बैक्टीरिया के बारे में। तो यहाँ जो मोस्ट कॉमन टॉक्सिन है वो अल्फा टॉक्सिन है जो यह एक्टिविटीज नहीं शो करता है, यही स्टेटमेंट फॉल्स है। Food poisoning strain of Clostridium perfringens produces heat resistant spore. तो मैंने कहा ना कुछ ही स्टेटमेंट होते हैं जो आपको याद रहे तो बाकी सारी चीजें कोई दिक्कत नहीं करती। तो मोस्ट कॉमन टॉक्सिन जो होता है वो लेसिथिनेज होता है जो opacity around the colonies of Clostridium perfringens show करता है और इसी को डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए हम नेजलर रिएक्शन कराते हैं लेसिथिनेज की एक्टिविटीज को दर्शाने के लिए। ये सारी चीजें नीट में, ऑल इंडिया में, पीजीआई में पूछे गए हैं। कोagulase एक्टिविटीज या हाइलोरोनिडेज एक्टिविटीज की बात करें तो वो स्टैफ ऑरियस और स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेंस के मामलों में हम लोगों ने स्टडी किया था। नेजलर रिएक्शन क्या होता है उसको समझने के लिए अब हम यहाँ पर एक डिमॉन्स्ट्रेशन देखते हैं। नेजलर प्लेट यहाँ पर बनाई गई है, इसमें हाफ साइड पर यहाँ पर एंटीटॉक्सिन्स का इस्तेमाल किया गया है। आप देखें हाफ प्लेट पर यहाँ पर एंटीटॉक्सिन्स का इस्तेमाल किया गया है, जबकि दूसरे साइड में एंटीटॉक्सिन्स की अवेलेबिलिटी नहीं है। तो होता क्या है देखते हैं, Clostridium PERFRINGENS की एक स्ट्रिक लगाते हैं और यहाँ जो मीडियम है वहां पर लाइपोप्रोटीन कॉम्प्लेक्स इस मीडियम में अवेलेबल है। तो होगा क्या, Clostridium PERFRINGENS अपने टॉक्सिन्स को रिलीज करेगा, टॉक्सिन्स को रिलीज करेगा और मीडियम में लाइपोप्रोटीन है, लेसिथिन है, तो लेसिथिनेज क्या करेगा, लेसिथिनेज एक्टिविटीज की वजह से वहां पर एक्शन होगा, लाइपोप्रोटीन वहां पर जो मीडियम में जो लाइपोप्रोटीन होगा उसका ब्रेकडाउन होगा, जिसकी वजह से आप यहां पर ओपेलेसेंस की प्रेजेंस देख पाएंगे। बात समझ पा रहे हैं? इसमें क्या किया उसने कॉलोनी के चारों ओर लाइपोप्रोटीन के मीडियम की कोटिंग किया, हाफ पर एंटीटॉक्सिन है तो टॉक्सिन जो ही निकलेगा वो न्यूट्रलाइज कर दिया जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं? जो हाफ पार्ट है उसमें सिर्फ और सिर्फ जब टॉक्सिन निकलेगा तो वो अपना असर दिखा पाएगा। लाइपोप्रोटीन मीडियम है और अल्फा टॉक्सिन जो निकलते हैं वो लेसिथिनेज एक्टिविटीज रखते हैं और जो ही वो लाइपोप्रोटीन को ब्रेक करेंगे वहां पर ओपेलेसेंस की प्रेजेंस देखने की वजह से आप वहां पर एक कैरेक्टरिस्टिक फाइंडिंग देखने को पा रहे हैं जो यहाँ पर इस रूप में दर्शाई गई है। आप कुछ इस तरीके से देखें। जबकि जो Clostridium के दूसरे स्पीशीज यहाँ लिए गए हैं जो अल्फा टॉक्सिन्स नहीं रिलीज कर सकते हैं, उनमें इस तरीके की कैरेक्टरिस्टिक फाइंडिंग नहीं देखने को मिलती है। तो ये रैपिड डिटेक्शन है Clostridium PERFRINGENS का किसी क्लिनिकल सैंपल से, और इसमें हम lecithinase activities of alpha toxins को देखने का प्रयास कर रहे हैं। यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक ओपेलेसेंस की प्रेजेंस देखने को मिल रही है अराउंड द कॉलोनीज, और ये पॉजिटिव टेस्ट है ऊपर की ओर। आप देखें नीचे की ओर ये टॉक्सिन नहीं प्रोड्यूस हुआ है। हाफ मीडियम में आप देख रहे हैं एंटीटॉक्सिन नहीं है, इसलिए लिपोप्रोटीन जो मीडियम में है उसको ब्रेक डाउन किया गया। यहाँ पर टॉक्सिन तो निकला लेकिन वो एंटीटॉक्सिन के साथ, एंटीटॉक्सिन के साथ वो न्यूट्रलाइज हो गया है, इसलिए हाफ प्लेट पर इसे डिमॉन्स्ट्रेट कर पाना पॉसिबल नहीं रहा। क्लियर बात, ये सारी चीजें समझ में आ गई। स्टेटमेंट वाइज हमसे माइक्रोबायोलॉजी में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेजलर रिएक्शन किसकी एक्टिविटी को डिमॉन्स्ट्रेट करता है, डिटेक्ट करता है? Lecithinase activities of alpha toxin. अब एम्स में ही पूछा गया क्वेश्चन है, gas gangrene is caused by all except. तो आपको पता है 80% मामलों में तो वो PERFRINGENS के साथ होता है, बाकी 20% मामलों में Clostridium हिस्टोलिटिकम, नोवाई और सेप्टिकम के द्वारा भी होता है। 20% मामलों में स्पोरोजीन्स के द्वारा GAS GANGRENE नहीं शो किया जाता है। तो बाकी तीन ऑप्शन के रूप में आप समझ सकते हैं यहाँ पर GAS GANGRENE का ये कारण होता है और नेजलर रिएक्शन को दर्शाते समय देखें आप नीचे की ओर ये Clostridium स्पोरोजेंस के ही सैंपल की स्ट्रिकिंग की गई थी। ये कोई टॉक्सिन नहीं रिलीज किया, इस वजह से आप समझ सकते हैं GAS GANGRENE भी नहीं होगा। जबकि PERFRINGENS ने अल्फा टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करके, या फिर Clostridium हिस्टोलिटिकम होता, नोवाई होता, या फिर सेप्टिकम होता, तो वो सारे के सारे GAS GANGRENE प्रोड्यूस करते हैं, उसके बारे में हम अनुमान लगा सकते हैं। तो लेबोरेटरी इन्वेस्टिगेशन में क्या देखते हैं, डायग्नोसिस तो इसका क्लिनिकल ग्राउंड पर ही बन जाता है, लैब के इन्वेस्टिगेशन सिर्फ और सिर्फ कंफर्म करने के लिए होते हैं। तो क्लिनिकल डायग्नोसिस में ही हमें पता चल जाता है फाउल स्मेलिंग है, वहां से क्रिप्टस है, नेक्रोसिस है, पेट्रिफैक्शन हो रहा है, ये सारी चीजें अपने आप में इशारा कर देती हैं यहाँ पर GAS GANGRENE का मामला है। तो देखें एजेस ऑफ मसल से हम सैंपल निकालते हैं और ग्राम स्टेनिंग कराते हैं मसल के उस फिल्म की। बाकी सारी चीजें होती हैं। ब्लड अगार पर हम टारगेट हिमोलिसिस देख सकते हैं, मैंने आपको बताया था। सेंटर पर थीटा टॉक्सिन जो माइनर टॉक्सिन है उसकी वजह से नैरो जोन हमें देखने को मिलता है, जबकि सराउंडिंग में इनकम्प्लीट हिमोलिसिस का वाइड जोन होता है जो अल्फा टॉक्सिन्स की वजह से होता है। तो दो अलग अलग लेवल का हमें हिमोलिसिस का पैटर्न देखने की वजह से एक टारगेट हिमोलिसिस देखने को मिलता है, जो हम एक narrow zone of complete haemolysis theta toxins की वजह से और wide zone of incomplete haemolysis surrounding में जो अल्फा टॉक्सिन्स की वजह से होती उसकी वजह से एक टारगेट जैसा आप समझ सकते हैं ना, सेंटर और तो जो एरो का जो जो मार करके जो टारगेट बनाया जाता था एरो के लिए, वैसा ही ये टारगेट जैसा हमें नजर आने लगता है। अगर यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाए कि Clostridium PERFRINGENS का मामला कहीं सस्पेक्टेड है, जल्दी से उसको कंफर्म करना है, तो नेजलर रिएक्शन कराते हैं। इसके अलावा रिवर्स कैम टेस्ट होता है, यहाँ Clostridium और जीबीएस का कॉम्बिनेशन लेकर के रिवर्स कैम टेस्ट डिमॉन्स्ट्रेट किया जा सकता है। नीट में पूछा गया क्वेश्चन है, true about Clostridium perfringens are all except, यह इन्वेसिव इन्फेक्शन कॉज करता है, एसोसिएटेड विद टॉक्सिजेनिक प्रॉपर्टी। तो बिल्कुल सही बात है, ये इन्वेसिव इसके मामले होते हैं, टॉक्सिन्स की वजह से होते हैं। अल्फा टॉक्सिन्स को डिटेक्ट करने के लिए नेजलर रिएक्शन की मदद ली जाती है, बात भी सही है। Beta toxin is most important in gas gangrene, गलत बात है, अल्फा टॉक्सिन ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। थीटा टॉक्सिन is परफ्रिंजिनो परफ्रिंजोलाइसिन, ये टारगेट हिमोलिसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, माइनर टॉक्सिन है, ये बात भी ठीक है। तो हम सी ऑप्शन देख सकते हैं। ऑल इंडिया में एक और क्वेश्चन नीट में पूछा गया, double zone of haemolysis seen with, तो स्टैफ ऑरियस सिर्फ और सिर्फ बीटा हिमोलिसिस दर्शाता है, स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेंस सिर्फ और सिर्फ बीटा हिमोलिसिस। यहाँ दो अलग अलग टॉक्सिन्स के द्वारा दो अलग अलग लेवल का हिमोलिसिस होने के कारण डबल जोन ऑफ हिमोलिसिस या टारगेट हिमोलिसिस Clostridium PERFRINGENS के द्वारा देखने को मिलता है। जबकि कोराइनीबैक्टीरियम डिप्थीरिया के मामले में कहें तो वहां पर एक स्टेटमेंट हमें पोटेशियम टेलुराइड ब्लड अगार पर ग्रो करने वाली बैक्टीरिया की कॉलोनी है, ये वहां पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको रट लेना चाहिए। फिर अब बात आता है कैसे इसका ट्रीटमेंट करते हैं, तो ट्रीटमेंट के लिए मेट्रोनिडाजोल दिया जाता है, anaerobic bacteria है इसलिए। GAS GANGRENE के मामले में हैरिसन में बताया गया है पेनिसिलिन जी दीजिए, क्लिंडामाइसिन दीजिए, हाइपरबारिक ऑक्सीजन देंगे, एंटी GAS GANGRENE सीरम का भी इस्तेमाल करना पड़ सकता है टॉक्सिन को न्यूट्रलाइज करने के लिए। तो एक वाइड स्पेक्ट्रम में हमें चीज़ों को समझना होगा कैसे हम इसे मैनेज करेंगे। GAS GANGRENE आप समझ सकते हैं प्यूट्रिफैक्शन हो रहा है एक लिविंग बॉडी में, बड़ी गड़बड़ बात होती है, इसीलिए हमें उसे एक्सटेंसिव मैनेज करना होता है। पेनिसिलिन जी देते हैं, क्लिंडामाइसिन देते हैं, हाइपरबारिक ऑक्सीजन देते हैं, एंटी GAS GANGRENE सीरम आप समझ सकते हैं उसमें एंटीबॉडीज होंगे, ऐसी चीज़ें दे करके उसको कंट्रोल करने का प्रयास करते हैं। अगले लेक्चर में हम psm और पीडियाट्रिक्स से इंपॉर्टेंट एक कॉन्सेप्ट जो CLOSTRIDIUM टिटनाई का है उसके बारे में डिस्कस करेंगे।